विश्वास पाठक BJP की तरफ से हमारे साथ बने हुए हैं। पाठक साहब, ये सारा खेल जो है आज महाराष्ट्र में हो रहा है, उसकी स्क्रिप्ट तो BJP नहीं लिखी है। सवाल यह है कि अब अब आगे BJP की रणनीति क्या है, क्योंकि वहां पे खबर ये आ रही है कि शिंदे गुट नाराज हो गया है। वो कह रहा है कि मंत्रियों का जो बंटवारा करने के लिए हमें BJP आदेश दे रही है कि Ajit Pawar को ये दे दो, छगन भुजबल को ये दे दो, हम देंगे नहीं। तो BJP के लिए आगे रणनीति किस तरह से रहने वाली है?
देखिए, BJP स्क्रिप्ट क्यों लिखे और उसकी जरूरत क्या है? महाराष्ट्र में एकनाथ शिंदे और devendra fadnavis की सरकार को 160 के करीब करीब बहुमत प्राप्त है, इसलिए हमें कोई स्क्रिप्ट लिखने की जरूरत नहीं है। Ajit Pawar जो उनके गुट के साथ भारतीय जनता पार्टी और एकनाथ शिंदे की सरकार में ज्वाइन हो गए, उसका कारण Ajit Pawar जी ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में स्वयं बताया। वह ncp के साथ में और Sharad Pawar के नेतृत्व में पक गए थे। वो चाहते थे कि हम लोग रा, राहुल गांधी के नेतृत्व में लड़ नहीं सकते, हमें उसमें उसमें कोई प्रॉस्पेक्ट नहीं है, इसलिए मोदी जी के नेतृत्व ने उनको अट्रैक्ट किया और वो हमको ज्वाइन हो गए। इसलिए हमारी रणनीति का कोई सवाल नहीं है। अब रही बात आज की, तो आज जो हाई टाइड और लो टाइड की आप बात कर रहे हैं, मूलतः रविवार को ही हाई टाइड और लो टाइड दोनों भी मुंबई ने देख लिया।
हम्म।
अजित दादा पवार के साथ में 40 से ज्यादा विधायक है। अभी उनके बंगले पे रामगिरी बंगला जो है उसमें सुबह सुबह सभी ने हाजिरी लगा ली और 11 बजे उसका फैसला भी हो जाएगा। मुझे नहीं लगता कि 1 बजे तक इसको राह देखना पड़ेगा कि Sharad Pawar जी के साथ कितने लोग हैं। देखिए, ये संकट महाराष्ट्र में क्यों आया? क्योंकि Sharad Pawar ने भी एक धोखाधड़ी करके Vasantdada Patil के साथ में 1980 में धोखाधड़ी करके 40 विधायक बाहर निकाल के सरकार बनाई थी।
तो
उसके बाद में वो congress में ज्वाइन हो गए।
तो
1999 में सोनिया गांधी का उन्होंने विदेशी मूल का मुद्दा उठाया और वहां से बाहर निकले। तो धोखाधड़ी का इनका ये पूरा रिकॉर्ड है। 2019 में जब एक shiv sena उद्धव ठाकरे और भारतीय जनता पार्टी ने इलेक्शन साथ में लड़ा, उनको मैंडेट मिला था।
अच्छा फ़ोटो क्यों लगा रखी है उनकी?
इन्हीं Sharad Pawar जी ने उद्धव ठाकरे को हमसे चुरा लिया। उद्धव ठाकरे ने हमारे पीठ में छुरा भोंका और उसके बाद में सब शुरू हो गया। इससे ncp के लोग भी और वहां पर shiv sena के लोग भी नाराज थे कि जिस प्रकार से ये सब चल रहा है ये बराबर नहीं है। मेरे ख्याल से भारतीय जनता पार्टी को कोई स्क्रिप्ट लिखने की जरूरत नहीं है। हमारी सरकार वैसे भी स्टेबल थी, अभी और मजबूत हो गई है।
पाठक साहब, आप कह रहे हैं कि स्क्रिप्ट हमने नहीं लिखी है।
तो उन्होंने फ़ोटो क्यों लगा रखी है पवार साहब की?
कर्नाटका में, कर्नाटका में आपने यही किया, वहां भी आपने पार्टियों को दो फाड़ कर दिया।
मना करने के बावजूद भी।
मध्य प्रदेश में भी आपने वही किया, वहां पे भी आपने सरकार किस तरह से बनाई जोड़ तोड़ के सबको पता है। राजस्थान में ये सब होते होते बचा है। और महाराष्ट्र शिंदे गुट का और shiv sena गुट का आपने क्या किया वो सबके सामने है। तो ये तो साफ दिख रहा है ना कि BJP ये तो कह रही है हमने कुछ नहीं किया, लेकिन आप सत्ता में बैठ रहे हैं, पार्टियों को तोड़ के बैठ रहे हैं, ये जनता तक मैसेज तो जा रहा है ना।
देखिए, जहां तक महाराष्ट्र का सवाल है, 2019 में शिवसेना और भारतीय जनता गठबंधन को मेजोरिटी मिली थी और सरकार उनकी ही बननी थी। उद्धव ठाकरे ने धोखाधड़ी किया, Sharad Pawar के गोद में जाकर बैठ गए और वहां से पूरा ड्रामा चल गया। उसके बाद में एकनाथ शिंदे जो मूल शिवसेना है, बाला साहब ठाकरे की शिवसेना है, वापस हमारे साथ ज्वाइन हो गए। जो मैंडेट हमको 2019 में महाराष्ट्र में मिला था, उस मैंडेट के तहत गत एक साल से महाराष्ट्र में एक स्टेबल सरकार है जिसके मुखिया एकनाथ जी शिंदे है और devendra fadnavis उसके उप मुख्यमंत्री है। अब इस स्टेबल गवर्नमेंट के साथ में और कोई अगर जुड़ता है तो हम उसका स्वागत करते हैं, अगर वो हमारे टर्म्स और कंडीशंस पे आते हैं तो।
ठीक है, आपकी टर्म और कंडीशंस क्या है पाठक साहब? जब आपके एंटी होंगे तो ईडी और सीबीआई उनके उन पे छापा डालेगी, और जब वो आपके साथ जुड़ जाएंगे तो ईडी और सीबीआई जो है उन पे छापा नहीं डालेगी। यही टर्म एंड कंडीशन है BJP की। Ajit Pawar का एग्जांपल ले लीजिए, हसन मुशरीफ का एग्जांपल ले लीजिए, सुनील तटकरे का ले लीजिए, छगन भुजबल का ले लीजिए जो जेल से काट के आए। यही टर्म एंड कंडीशन रखी है BJP ने। अगर हमारे खिलाफ है तो ईडी और सीबीआई आपके खिलाफ, और हमारे साथ आ गया Ajit Pawar तो आपको उप मुख्यमंत्री बनाया जाएगा, मंत्री बनाया जाएगा। यही टर्म एंड कंडीशन है।
हसन मुशरीफ, हसन मुशरीफ, हसन मुशरीफ भी डालो।
एकदम गलत है। देखिए, ये आपकी राय हो सकती है, लेकिन जहां तक जांच एजेंसी का सवाल है, there is a process of law,
राय नहीं, मैं तो फैक्ट बता रहा हूं, फैक्ट बता रहा हूं। Hasan Mushrif पे एक हफ्ता पहले ईडीआई रेड करती है और BJP ऐसे व्यक्तियों को जो जेल से सजा काट के आई है उनको मंत्री बना रही है।
it's a process of law. देखिए, प्रोसेस ऑफ लॉ चलते रहेगा, क्योंकि उनके अगेंस्ट के केसेस विड्रॉ नहीं हुई है।
हम्म
हमारे देश में इंडिपेंडेंट एजेंसी है, वो अपना काम करेगी। अभी तक वो कन्विक्ट नहीं हुए हैं, इसलिए वो शायद मंत्री बन गए हैं।
प्रोसेस ऑफ लॉ चलेगा पाठक साहब, पाठक साहब, प्रोसेस ऑफ लॉ चलेगा, प्रोसेस ऑफ लॉ चलेगा, लेकिन सवाल यह है कि जिन जिनकी छवि खराब है, जिनके खिलाफ केस चल रहे हैं, जो जेल से सजा काट कर आए हैं, आप उनको अपने साथ शामिल क्या कर रहे हैं? यह क्या सिद्धांत है BJP का विचार?
देखिए, प्रोसेस ऑफ लॉ यही होता है कि unless you are convicted you are not guilty.
ठीक है, ठीक है,
उसका उनको बेनिफिट ऑफ डाउट मिल सकता है। अब उनकी तरफ से कौन मंत्री बने नहीं बन रहे वो उनका सवाल है।
जरा मैं ऐड कर लेता हूं।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक। प्रोसेस ऑफ लॉ यही सवाल उठाता है कि हेमंत विश्वा के खिलाफ ईडी सीबीआई जब वो congress में तो चल रही थी, लेकिन जब वो BJP में आ गया सब बंद हो गया, तब वो कानूनी प्रक्रिया, वो ईडी सीबीआई सब स्लो हो जाते हैं।